स्वागत करता हूं दोस्तों Smart Technical चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सिर्फ राशन कार्ड नंबर से कैसे चेक करते हैं जो आपको छः महीना के अंदर में कितना गेहूं चावल मिला है, इसकी पूरी रिकॉर्ड आप सिक्स महीने का रिकॉर्ड आप निकाल सकते हैं जो गेहूं चावल कौन कौन डेट को मिला है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन है उसको प्रेस कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एप्लीकेशन के माध्यम से आप पूरे छः महीने का रिकॉर्ड अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। ठीक है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, एप्लीकेशन का नाम है मेरा राशन। यहाँ पर मेरा राशन लिख करके इसको सर्च करना है और ये एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, मैं पहले से इसको इंस्टॉल कर लिया हूँ। अब यहाँ से ओपन कर देते हैं। ठीक है, ओपन करने के बाद अब आपके सामने में फिर से इस तरह का लोगो इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर कई सारा ऑप्शन खुल के आ चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है माई ट्रांजैक्शन। ठीक है, यहाँ पर माई ट्रांजैक्शन के ऊपर में एक बार आपको क्लिक करना है, ये वाला पर। ठीक है, इसके ऊपर में क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सिर्फ राशन कार्ड नंबर को डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर सबमिट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक करके पूरे छः महीना का रिकॉर्ड आप निकाल सकते हैं, जो गेहूं चावल कौन कौन डेट को मिला है या नहीं मिला है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हम राशन कार्ड नंबर को डाल देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम राशन कार्ड नंबर को डाल दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर सबमिट वाला पर क्लिक कर देते हैं। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। इसमें पूरा इसमें आपका डिटेल मिल जाएगा, जो राशन कार्ड नंबर किसके नाम से है, यहाँ पर सारा जानकारी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये डेट एंड टाइम यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर स्टेट का नाम, राशन कार्ड नंबर सेम और कस्टमर नेम, यानी किसके नाम से ये राशन कार्ड है ये भी मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो किस डेट में आपको गेहूं चावल मिला है, यहाँ पर डेट भी मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो तीस सात दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पर दस के जी गेहूँ, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर तीस सात दो हज़ार इक्कीस का पंद्रह के पंद्रह के जी चावल, उसके बाद यहाँ पर एक नौ दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पर आपको मिला है पंद्रह के जी चावल। ठीक है, यहाँ पर राइस और यहाँ पर वेट गेहूँ चावल। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये छः महीने का पूरा रेगुलर रेगुलर करके यहाँ पर दिखा रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रेगुलर है। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एफ पी एस आई डी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना आईडी भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर डेट भी मिल जाता है, ट्रांजैक्शन टाइप यानी रेगुलर आप अनाज डीलर के यहाँ से उठा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर स्टेट का नाम मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं last of transaction in last six month quantity and KG, यानी छः महीने का यानी सिक्स महीने का रिकॉर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ये खुल के आ गया है। तो इसी तरह से आप सिर्फ राशन कार्ड नंबर डाल करके और अपना ट्रांजैक्शन चेक कर सकते हैं जो आपको गेहूं चावल कौन-कौन डेट को मिला है या नहीं मिला है। अगर नहीं मिला हुआ रहता तो यहाँ पर उस डेट में यहाँ पर कोई यहाँ पर केजी करके नहीं बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर केजी करके नहीं बताया जाता, तो यहाँ पर सारा रिकॉर्ड यहाँ पर खुल के आ जा, आ जाएगा। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।